Hello guys, welcome to Advait Education. तो जैसा कि आप सभी को पता है, Airport Authority of India ने एटीसी की वैकेंसीज रिलीज कर दी है और आने वाले कुछ मंथ्स के अंदर ये एग्ज़ाम भी कंडक्ट करा लेंगे। तो जो स्टूडेंट्स का टारगेट है एटीसी एग्ज़ाम को क्रैक करना, उनके लिए अद्वैत एजुकेशन ने बहुत ही बेहतरीन कोर्स लॉन्च किया है, जिसके अंदर आपको एटीसी बैच हम आपके लिए लॉन्च कर रहे हैं for Airport Authority of India. Live classroom program होगा ये। इसकी कोर्स की जो ओरिजिनल प्राइस है एक्चुअल में नाइन थाउजेंड रुपीज़ है, but for the time being till seven fifteen I think, हाँ, till fifteenth of June it is available to you only at a rupees of 3500 rupees. Okay, so those students who wants to prepare for the ATC exams in a well prepare well, well manner, in a designed manner, they can join the course. Okay, so if you want to download the course, if you want to join our ATC batch, you have you need to download the GATE Academy live classes app from the Google Play Store. After that you can enroll in the our ATC batch. ठीक है, and uh, the validity of this course is about 6 months. Validity is 6 months because within 6 months the exam will be conducted. And uh, if you have any question, any doubt related to this batch, you can call on this number, that is 9755662248, and also these numbers. Okay, so बहुत ही वेल डिजाइन तरीके से कोर्स को बनाया गया है, तो आप इस कोर्स को ज़रूर ज्वाइन करिए। ठीक है, तो जैसा कि मैं आपके लिए फिजिक्स के क्वेश्चंस लेके आया करता हूँ, आज भी मैंने आपके लिए एक और फिजिक्स का क्वेश्चन लेके आया हुआ है। ये फिजिक्स का क्वेश्चन आई थिंक 2016 या 2015 के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। देखेंगे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाएगा, है ना। तो क्वेश्चन कह रहा है कि a subway train starts from rest, a subway train starts from rest at a station and accelerates at a rate of 2 meter per second square, clear, for 10 second, 10 second के लिए। If then it then runs at a constant speed of 30 second, उसके बाद ये क्या करता है, 10 सेकेंड के लिए 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की वेलोसिटी एक्सेलरेशन के साथ एक्सेलरेट करता है, and after that after 10 minute it runs at a constant speed of 30 second, at a constant speed for 30 seconds. After that it deaccelerates at 4 meter per second until it stops at the next station. The distance between the two station is, इन दोनों के बीच का हमें डिस्टेंस बताना है। क्वेश्चन को कैसे डील करेंगे सर? क्वेश्चन ना हमें यहीं से नजर आ रहा है कि ये तीन पार्ट में है। कैसे पार्ट में है सर? तीन। पहले में ये कह रहा है कि ये एक्सेलरेट कर रहा है, पहले पार्ट में ये कह रहा है कि ये एक्सेलरेट कर रहा है फॉर 10 सेकेंड, 10 सेकेंड के लिए एक्सेलरेट कर रहा है, 30 सेकेंड के लिए कांस्टेंट स्पीड के साथ मूव कर रहा है, एंड फॉर द नेक्स्ट, अगला हमको टाइम नहीं दिया है बट इस 30 सेकेंड के बाद जो वो टाइम ट्रेवल कर रहा है उस टाइम के लिए वो डी एक्सेलरेट कर रहा है at the rate of 4 metre per second square. So हम इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? इस क्वेश्चन को अगर हमें सॉल्व करना है तो आपको क्या करना होगा, क्वेश्चन को 3 इन पार्ट्स में लेके आना होगा। ठीक है, काम किया जाए, क्वेश्चन को ही ला लिया जाए। ठीक है, तो ये रहा मेरे पास क्वेश्चन। चलिए, जैसा कि मैंने कहा इसको तीन पार्ट में हम क्या कर लेते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। पहले जर्नी को ए से बी रखते हैं, फिर दूसरी जर्नी को बी से सी रखते हैं, एंड फिर next third part of the journey. पहले पार्ट, जर्नी के पहले पार्ट में या कहें कि इनिशियल स्टेज में ये मूव कर रहा है, इसके अंदर जो एक्सेलरेशन है ये एक्सेलरेशन है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का। ठीक है, और टाइम भी दिया हुआ है हमें कि ये कितने टाइम के लिए मूव कर रहा है, तो ये सर 10 सेकेंड के लिए मूव कर रहा है। ठीक, यहाँ पे कोई वेलोसिटी नहीं दी हुई है, लेकिन यहाँ पे एक बात लिखा है साफ-साफ कि ये स्टार्ट कर रहा है रेस्ट से। और जब भी कोई ऑब्जेक्ट, जब भी कोई बॉडी, जो हमारा फिजिक्स रहता है इसमें ऐसे ही लैंग्वेज में क्वेश्चन रहता है, और हमें यहाँ अगर मालूम चला कि ये जो भी बॉडी है ये रेस्ट से स्टार्ट कर रही है, it means that its initial velocity is zero, it means that its initial velocity is zero. ठीक है, तो ये तीनों चीज हमको दी हुई है, कहाँ से कहाँ तक के लिए सर, ए से बी तक के लिए। फिर बी से सी के लिए क्या कह रहा है कि सर उसके बाद ये 30 सेकेंड के लिए, यहाँ की जो टाइम है सर ये है 30 सेकेंड, उसके बाद 30 सेकेंड के लिए ये कांस्टेंट स्पीड के साथ मूव कर रहा है। ठीक है, and for the next C to D ये है सर कितने स्पीड से ये एक्सेलरेट कर रहा है at the rate of minus four metre per second square. ठीक है, तो कुछ ऐसा प्रकार से ये है। हमें बोल रहा है टोटल डिस्टेंस निकालना है ए से लेकर के डी के बीच का। एक एक पार्ट को एक एक करके डील करेंगे। पहले वाले पार्ट की बात करते हैं। फर्स्ट वाले पार्ट में, या मैं कहूँ कि स्टेज 1 लिखना चाहो तो स्टेज 1 लिख सकते हो, या इनिशियल स्टेज, जो मर्जी आए वो लिखिए। स्टेज 1 में ये कैसे कर रहा है सर? स्टेज 1 में हमें पता है फॉर्मूला, फॉर्मूला किस चीज का सर? डिस्टेंस का। तीन इक्वेशन है हमारे पास, v is equal to u plus a t, v square minus u square is equal to two a s, s is equal to u t plus half a t square. So we are going to use the formula that is s is equal to ut plus half A T square. Here S denotes the distance. Sir यहाँ पे ना ये u की वैल्यू, ये जो इसकी वैल्यू है इस u की, इस u की वैल्यू ज़ीरो है, ये पूरा टर्म ज़ीरो हो गया। तो बचा क्या सर? बचा ऐसा कि s is equal to half into acceleration. Acceleration क्या है सर? एक्सेलरेशन है टू मीटर पर सेकेंड और टाइम क्या है सर? टाइम है टेन का स्क्वायर। जब इसको सॉल्व किए हम लोगों ने तो हम लोग देखें कि सर टू से कैंसिल हो गया टू, ये हो गया हंड्रेड। तो हमारा जो पहला पार्ट है इसका मतलब ए से बी के बीच का जो डिस्टेंस है सर वो हो गया हमारा हंड्रेड मीटर। ये हमने पहला पार्ट सॉल्व कर लिया। अब सेकंड पार्ट की ओर आते हैं। सेकंड पार्ट के देखते हैं क्या होगा सेकंड पार्ट में। सेकंड पार्ट कुछ ऐसा है सर, यहाँ पे टाइम दिया हुआ उसके अलावा कुछ नहीं दिया है, टाइम दिया है उसके अलावा कुछ नहीं दिया है, तो कैसे होगा ये? पर हम लोग यहाँ से क्या कर सकते हैं ना, हम लोग को पता है कि यहाँ पे ये किसी वेलोसिटी के साथ यहाँ तक पहुंचा होगा। यहाँ पे जो इसकी वेलोसिटी होगी बी पॉइंट पे, वो वेलोसिटी यहाँ की फाइनल वेलोसिटी होगी। वो वेलोसिटी यहाँ से ये ऑब्जेक्ट मूव कर, ये हमारा जो ट्रेन था ये मूव करना स्टार्ट किया, स्टार्ट किया, स्टार्ट किया, यहाँ तक वो मूव ही कर रहा था। इसके बाद उसने एक्सेलरेशन को क्या कर दिया, कांस्टेंट कर दिया और एक्सेलरेशन जीरो हो गई और एक कांस्टेंट स्पीड से वो मूव करने लगा। सर जो इसकी यहाँ पे स्टार्टिंग वेलोसिटी होगी ना, वो ए से बी की एंडिंग वेलोसिटी होगी जो यहाँ पे एंड हो रहा होगा। तो हमें पता है एक फॉर्मूला की sir v is equal to U plus A T, ठीक, v is equal to U plus A T. तो हमें यहाँ पे दिख रहा है कि इसकी जो फाइनल वेलोसिटी थी, इसकी फाइनल वेलोसिटी हम लोग ने निकाली नहीं है, उसकी फाइनल वेलोसिटी हमें क्या करनी होगी सर, निकालनी होगी, ठीक है। इस जगह की हम लोग निकाल रहे हैं एक्चुअल में, तो आप चाहो तो इसको यहाँ लिख सकते हो, इस पार्ट को यहाँ ला लो, ठीक। सर यहाँ पे u की वैल्यू तो था, क्या थी सर, u की वैल्यू जो है ये तो जीरो है, तो v की वैल्यू किसके बराबर होगी सर, v की वैल्यू एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन कितना है टू मीटर पर सेकेंड है और टाइम कितना है सर टेन है, दैट इज v की वैल्यू आ गई कितनी, v की वैल्यू आ गई twenty, twenty metre per second, twenty metre per second v की वैल्यू आ गई। अब मेरे पास यहाँ पे v है, v है जो यहाँ का फाइनल वेलोसिटी होगा वो b पॉइंट के बाद से इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगी ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। टाइम दिया हुआ है मुझे कितना सर, थर्टी सेकेंड। अब मेरे पास v दिया हुआ है, मेरे पास t दिया हुआ है, मुझे वहां से b और c के बीच का जो है वो डिस्टेंस निकालना है। सर मुझे डिस्टेंस निकालने के लिए सिंपल सा फॉर्मूला यूज करना है, distance is equal to speed into time.
Distance is equal to speed into time. यहाँ पे आप सिंपल फॉर्मूला यूज कर लो। स्पीड है कितनी सर, 20 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से 30 सेकेंड के लिए ये जा रहा है, दैट इज ये हो गया सर 60 मीटर। सो हमारा distance to that is S two की वैल्यू आ गई कितनी सर, एस टू की वैल्यू आ गई 600 मीटर। अब इस एस टू की वैल्यू आने के बाद हम अपने थर्ड स्टेज पे पहुंचते हैं। थर्ड स्टेज पे हम देखेंगे कि वहां क्या होता है। सर थर्ड स्टेज पे हमें जो वेलोसिटी है सर, ये वेलोसिटी तो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही थी, यहाँ से जीरो से स्टार्ट हुई, एक्सेलरेट होते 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 यहाँ पे 20 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी तक पहुंच पाए थे हम लोग। इस पॉइंट पे 20 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी तक पहुंचे थे और उसके बाद इसको कांस्टेंट रखे यहाँ तक, तो सर यहाँ पे भी आएगा 20 मीटर पर सेकेंड। ये जो है सर इसकी इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगी। अब ये, ये u क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा 20 मीटर पर सेकेंड। सर यहाँ की जो फाइनल वेलोसिटी है क्वेश्चन में ही कह रहा है अंटिल इट स्टॉप्स, स्टॉप्स मतलब फाइनल वेलोसिटी जो होगी वो क्या होगी हमारी, जीरो होगी। और यहाँ पे एक्सेलरेशन दिया हुआ है, एक्सेलरेशन जो है एक्चुअल में ये डी एक्सेलरेशन है, दैट इज वाई इसको हम लोग सामने माइनस लगा के रखे हैं। क्या कर सकते हैं अब, अब सर जैसा यहाँ पे ये फॉर्मूला हम लोग ने यूज किया था S is equal to U T plus half A T square, उस फॉर्मूले का हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। उस फॉर्मूले का क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। सर जब S is equal to U T plus half A T square का फॉर्मूले यूज करने का समय आया ना, तो सर यहाँ पे एक दिक्कत आ गई। यहाँ पे दिक्कत कुछ ऐसी आई कि सर यहाँ पे ना टाइम ही नहीं दिया है, यहाँ पे हमें टाइम नहीं पता है, तो हम टाइम कहाँ से निकालेंगे सर, टाइम हम लोग इस फॉर्मूले से निकालेंगे, v is equal to u plus a t। अब एक्चुअली फाइनल वेलोसिटी इज जीरो, तो इसको हम लोग अगर सॉल्व करेंगे आगे तो zero is equal to initial velocity is 20 minus acceleration की वैल्यू कितनी है सर, एक्सेलरेशन की वैल्यू ये प्लस में थी लेकिन इसकी वैल्यू माइनस में है, दैट इज वाई यहाँ पे 4 एंड साथ में t और साथ में t। फिर जब हम लोग इसको सॉल्व किए तो ये आ गया सर 20 by four that is 5। तो सर टाइम भी मिल गया, 5 सेकेंड आ गया हमारा समय। अब यहाँ पे पुट कर लेते हैं, यहाँ पे क्या किया जाए, इसको पुट किया जाए तो sir S is equal to U की वैल्यू कितनी है सर, u की वैल्यू कितनी है, 20 है, u की वैल्यू 20, टाइम कितना है सर, टाइम है 5 प्लस हाफ ए की वैल्यू कितनी है सर, ए की वैल्यू है माइनस फोर और इसमें टाइम कितना है सर, टाइम है इधर 25।
ठीक है, फाइव मतलब फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। ये इसको सॉल्व करेंगे आप तो ये four divided by two that is minus two, minus two into twenty five minus fifty, और यहाँ से hundred that is S three की जो वैल्यू आई ये कितनी आई सर, हंड्रेड माइनस फिफ्टी। तो अगर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे फर्दर तो ये आई कितना सर, फिफ्टी मीटर। तो हमें यहाँ पे नजर आया कि सर ए से बी के बीच का जो डिस्टेंस है, the distance between A and B is hundred meter. The distance between B and C point is what is what it is, it is 600 meter, and the distance between C and the final stoppage is about 50 meter. So total distance, total distance, total distance will be 600 plus 600, that is 700, 700 plus 50, that is 750 meter. So हमारा आंसर जो आ रहा है वो 750 मीटर आ रहा है। एक बार चेक कर लेते हैं कि कहीं ये ऑप्शन में अवेलेबल है कि नहीं है, कहीं गलती तो नहीं होगी है। बिल्कुल अवेलेबल है, that is option number C, 750 metre is the correct answer. So ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं, थोड़े लेंदी हैं, लेकिन आपको अगर प्रॉपर फॉर्मूले वगैरह पता है, उनको इम्प्लीमेंट करना आता है, तो आप ऐसे क्वेश्चन को ज़रूर एग्जाम में सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो ठीक इसी प्रकार मैंने आपके लिए एक और क्वेश्चन लेके आया हुआ है, सेम ऐसा ही क्वेश्चन, एक होमवर्क रखा हूं मैं आपके लिए। ये क्वेश्चन ऐसा है, क्वेश्चन कह रहा है due to acceleration of 2 metre per second square the velocity, due to an acceleration of 2 metre per per second square the velocity of a body increases from 20 meter to 30 meter per sec-, second in an certain period, कोई टाइम पीरियड के अंदर। Final find the displacement of the body in that period. इस जो डिस्टेंस था, जो ये टाइम था, इसके बीच में बॉडी ने कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, मतलब एक जगह से दूसरी जगह कितना दूरी तक गया वो, उसकी वैल्यू आपको फाइंड करके बतानी है। इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करिएगा, जिसका भी आंसर सही होगा उसे मैं हार्ट प्रोवाइड करूंगा। Okay, so this is it. और फिर से अगर आप सभी स्टूडेंट्स जो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और अपना Airport Authority of India की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो उनके लिए मैं बताना चाहूँगा कि जो हमारा बैच लॉन्च हुआ है ये at an offer price of only 3500 rupees है। और ये जो एटीसी का बैच है स्पेशली डिज़ाइंड है और काफ़ी अच्छे तरीके से इसको प्लान और प्रिपेयर किया गया है, लाइव क्लासरूम प्रोग्राम है। और ये आपकी जो ऑफर वैलिड रहेगा that is of 3500 rupees का, ये केवल फिफ्टींथ जून तक के वैलिड है। तो इसके लिए बहुत ही कम समय बचा है, आप जल्दी से जल्दी अपने कोर्स को क्या कर लीजिए, एनरोल कर लीजिए। और कोर्स की जो वैलिडिटी है सर वो 6 मंथ की है। कहाँ से मिलेगा ऐप तो फिर से बता देता हूँ, गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, गूगल प्ले स्टोर पे सर्च कीजिए GATE ACADEMY live classes app, GATE ACADEMY live classes app को डाउनलोड करिए, ओपन करिए, एटीसी बैच सर्च करिए, आपको वहाँ पे मिल जाएगा। और अगर ऐसा कुछ दिक्कत आती है आपको कोर्स को ज्वाइन करने में या आपको कोई और क्यूरीज वगैरह हैं तो इस नंबर दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। Okay friends, then thank you.